सबी को जाइन दोस्तों आप सबी का हार्दिक सोगत है जाइन्द रियक्शन्स पर आशा करता हूँ कि आप सभी लोग बहुत अच्छ होंगे तो आज हम आपके लिएक लिए टेस्ट एक इंट्रोस्टिंग और एक दमदार वीडियो लेकर आए हैं जिसमें आप देखेंगे पाकिस्तान के मशूर होस्ट अरम शेको जिनकी स्पेशल गेस्टों की भारत की बेटी इंदोस्तानी शेरनी और सुप्रीम कोट की सीनर वकील दबंग नाजी अलाइक खांजी और यह दोनों बात करेंगी हमारे प्यारे देश भारत के बारे में और हम सब के हीरो बगत लाने को मिलेगा तो इससे अंतक देखें और चैल पर नहीं है तो चैल को सब्सक्राइब कर दें ताकि हम आपके लेटेस्ट इंट्रोस्टिंग और इंफोमेटिव वीडियो लाते रहें जैहिंद जैभारत एक बर फिर आप हमें जोईन की और आज के टॉपिक पर अपनी क्या अपिक यह भाहति तॉपिक है तो तायं कि विस्टेज अपिक है तायं किया मैं तायं कि अवदे मातरम भारत माता की जैए थैंक्स अलोड मैंने सुना अनम कि आपके सरकार की तरफ से यूट्यूबर को नोटिस पहुच गया है या लूग लुग गुला सकते नहीं पहले वालेने काम पैट पेट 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 पेड़लात मारने काम और अख्यट अच्छे अबेरन्स चो बंद करने काम पाकिस्तान बहुत अच्छा सि जानता है। बड़ा वकू को गई आता है । यह नहीं भी आफ़ाइ चल रही है कि एक दो यूटीवर्स को आया है बड़ वह अब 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 तक यह कीनि किया क्योंकि अब अब तक मेरे पास तो इसा कोई नहीं नहीं आया जाए जब आए तब देख लेंगे और नहीं कोई प्रूफ किसी यूटीवर्स ने दिया है जो कि नोटीस आया हो तो उन्हों हमें तिखाया हो कि ऐसा है इसलिए हम आपको मुला रहे हैं और आपसे बात कह लिए अच्छा मैं टॉपिक जो है वो बहुत ही अच्छा है जसे मैंने पहले बोला है बागत सिंग से है बागत सिंग की हिस्ट्री जब मैंने पाकिसान के मतफ्रू पहले पड़ी थी तो बताया गया था कि भई वो यहां अनारकली हमारा अनारकली जो है वहां से वो गुजरा करते थे और लाश भी उन्होंने बड़ा मतलब पंजाबियों को कतल कि और इस तरह की काफी पर जियो न्यूस पर एक डॉक्मेंटरी उन्होंने बनाई और बहुत ही मैंने सुनने के बाद अच्छा फील गया कि उन्होंने कहा कि भगत सिंग जो है वो एक तो पंजाबियों के लिए है वो पाकिस्तान के भी हीरो है मतलब हिंदुस्तान बरसगीर के भी हीरो थे और उ पर जाए ही उनके नाम से कोई जगे नहीं तरी खास बनाई गई गई एक भगत पूरा है बस उसके इलावा कोई खास मैने नहीं सुना अब उन्होंने यह रिलाइस कि और उन्होंने इस चीज को कंड़म भी किया है कि हाँ भगत सिंग हीरो है लेकिन पाकिस्तान की हिस्ट् है और ना ही कभी उनके तरीखी कोई मुकाम बनाया गया है अब इस चीज को एक सब्सक्राइब करने कर क्या वजू हाथ है जबकि पहले कभी नहीं किया आपको क्या लगता है बहुत कुबसूरा टॉपिक आपने मुझे दिया है और जब भी वीर भगत सिंग जी की बात आत की सरफरोशी की तमना अब हमारे दिल में है देखना है जोर कितना बाजूए कादि में है तो यह एक लाइन मुझे जरूर याद आती है और जिस तरह से बीषगात सिंग जी एक महान क्राम्तिकारी रहे है जिस तरह वो जोश, वो वलवला, वो एनरजी, मुझे फिर से दिखाई देने लगी है, भारत के युवाओं में, सनातनी युवाओं में, आज भी, जब देश की सेना के जवानों से हम मिलते हैं, अभी मैं पहालिया में मैं वाइजएक गई भी थी, वहाँ पर मैं काफी नेवी ओफिसर्स से मिली, और जब भी मैं बॉर्ड भी मैं बांगलादेश ओपिसर्स से मिली थी, और जब हमारे देश की सेना से, मैंने भारत की सेना से मैं मिली, तो देश के प्रती अपने आपको समर्पिट करने का जो जोश उनके अंदर दिखाई देता है, उसकी सबसे बड़ी वज़ा भगत सिंग जी है, सबसे बड़ी देंगे, तो वो एक जो एनर्जी आती है, वो भगत सिंग जी के द्वारा ही आती है, 28 सेप्तमबर 1907 में जनम हुआ, और 23 मार्श 1931, 23 साल की उमर में मिट्यू हो गए, बहुत अफसोस, बुरा लगता है, और आखों में आसू आ जाता है, 23 साल की उमर में नौजवान अपनी गर्फ्रेंड्स के बारे में सोचते हैं, शादी करने के बारे में सोचते हैं, अपना घर बसाने के बारे में सोचते हैं, उसी 23 मात्र 23 साल की उमर में फासी पर मुस्कुराते हुए चढ़ जाना, अपने देश के लिए अपनी प्राण को समर्पित कर देना, अगर सीखना है तो भगज सिंची से सीखना चाहिए, अब कहते हैं जैसा खून होता है वैसा ही उलाद पैदा होता है हम जैसा पेड़, जिस चीज का पेड़ लगाते हैं वैसा ही फल लिकलता है भगज सिंची के पिता और उनके ताउ अजित सिंग जी बहुत आक्टिवली जो थे वो प्रोग्रेसिव पॉलिटिक्स में वो वो पार्टिसिपेट करते थे बहुत आक्टिवली उन्होंने पार्ट लिया था एकिटेशन अरांड दा कनाल क्लोनाइजेशन बिल इन 1907 उसके बाद फिर गदर मुव्मेंट के स्कूल में आपके पाकिस्तान में उनका एड्मिशन हुआ था और उसके बाद फिर वो एंड्रोल्ड हुए थे एंगलो वैदे के स्कूल इन लहोर में उसके बाद फिर 1923 में वो जॉइन किये थे नाशनल कॉलेज ओफ लहोर लहोर का नाशनल कॉलेज उन्होंने जॉइन किया था और दो साल के लगभग, दो साल के आसपास में लाला लाजपत राय और महात्मा गान्दी से उनकी मुलाकात हुई थी, लॉन कॉपरेशन मुव्मेंट में उन्होंने भड़ चड़ करके हिस्सा लिया था और कहीं ना कहीं पाकिस्तान में जो एक जो गंजर्वेटेव जो इसलाम को लेकर के जो एक चीजे थी, वो भगत सिंग्जी के औरा को पहचान नहीं पाई, भगत सिंग्जी के औरा को एकसेप्ट नहीं कर पाई, आज भी पाकिस्तान में अगर आप गुड अवेरनेस पर काम कीजिएगा, तो आपको बॉयकॉट करना स्टार्ट कर दिय जाएगा या आपकी जुबान को बंद करना स्टार्ट कर दिया जाएगा, हाला कि आप जो जुबान इस्तिमाल करते हैं, वो भगत सिंग्जी की ही दी हुई है, आपका इसलामिक रिपब्लिक देश पाकिस्तान है, खाइदे तरीके से आपको अरब की तरह अरबी में बात क करनी चाहिए, या तो आपको पर्शियन में बात करनी चाहिए, जैसे तुर्की वगरा में होता है, और या तो फिर आपको प्रॉपर उर्दू में बात करनी चाहिए, आप लोग कैसे बात करते हैं, आप लोग पंजाबी और उर्दू को मिक्स करके बात करते हैं, आपके ज तो टोन आता है ना यह टोन आक्चुली में पंजाब से आ रहा है आपके पास अपनी खुद की जुबान भी नहीं है पाकिस्तान निकोलियर बॉम के लिए बहुत दुहाई चाती पीटता है बड़ा सीना चौड़ा करता है वो भी खर्ज में है पूरा का पूरा पाकिस्तान आपके पस अपनी जुबान भी नहीं है तो वह भी घतस सेनल में चुराई है और उनको ना जाने कितने यहां तक कि मैं आपको बताना चाहूंगी कि भगत सिंग जी के movement से और जिस हिसाब से यूबाओं को वो convince करते थे देश के प्रती अपने आपको समर्पित करने के लिए देश के प्रती मोहबत रखने के लिए ब्रिटिश एरा में ब्रिटिश के police officers और sergeant वगारा भी उस वक्त उनको sergeant कहा जाता था sergeant वगारा भी concern में आ जाते थे कि भगत सिंग जी की अगर एक speech इस corner पर हो गई तो मान लो कि यह सारे यूवा जो भीड लगा करके सुन रहे हैं वो भगत सिंग जी के समर्थक बन जाएंगे ऐसी उनकी speech deliver हुआ करती थी जोस्तो आशा करता हूं कि वीडियो को अपने अंतक देखा होगा और हमेशा की तरह नाजिया खांजी के दमदार और बेबाक reaction आपको काफी पसंद आया होगा ताकि हम अपने से important, interesting और latest वीडियो लाते रहे तो चलिए फिर मिलेंगे ऐसी किसी दमदार वीडियो में तब तक अपना ध्यान रखिए जय हिंद जय भारत